अस्सलाम वालेकुम viewers, hope you are doing well. So आज मैं आप लोगों के साथ ट्राउज़र का बहुत ही स्टाइलिश प्यारा सा डिज़ाइन शेयर करूंगी। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए सबसे पहले ये मैंने ट्राउज़र के साथ का फैब्रिक लिया है। इसकी विड्थ इस तरह से डेढ़ इंच है। इसकी हम पट्टी बनाएंगे दोनों साइड से, इसको इस तरह से डबल करके फिर सेंटर से इसको ऐसे फोल्ड करेंगे और यहाँ से सिलाई लगा लेंगे। यहाँ पर ऐसे दूसरी साइड से यहाँ से स्टिच करेंगे। ऐसे मैंने पट्टी को दोनों साइड से स्टिच कर लिया है। अब इसमें से हम साढ़े तीन तीन इंच की पट्टियाँ काफ़ी सारी कट कर लेंगे। पट्टियों को कट करने के बाद अब इसको हम ये देखिए एक पट्टी लेंगे और इसको हम सेंटर से इस तरह से डबल करके इस तरह से जैसे हम लूप बनाते हैं वैसे हम इसकी एरो शेप बना लेंगे। सब पट्टियों को हमने ऐसे ही डबल करके एरो शेप बनानी है इनकी। ये देखें ऐसे, आप चाहें तो पहले प्रेस कर लें। और अब इसके बाद ये मैंने पट्टी ली है रेड कलर की, इसकी लेंथ इस तरह से दस इंच है और विड्थ है इसकी साढ़े तीन इंच। इसके नीचे मैंने बुकरम को पेस्ट कर लिया है। इसका सेंटर बनाने के बाद अब इन पट्टियों को हम लेंगे और इन पट्टियों को यहाँ पर ये देखिए इस तरह से रखकर स्टिच कर लेंगे। अगर आप लोग चाहें तो इन पट्टियों को पहले ही प्रेस कर लें, पहले इनको रेडी कर लें, फिर बाद में यहाँ पर रखकर स्टिच कर लें, या फिर ऐसे साथ साथ बनाते जाएं और साथ साथ स्टिच करते जाएं। दोनों साइड पर हमने इनको स्टिच करना है। ये देखिए इस तरह से मैंने दोनों साइड से स्टिच कर लिया है। अब ये वाले हम लास्ट में सिलाई लगाएंगे दोनों साइड पर। दोनों साइड से स्टिच करने के बाद ये जो एक्स्ट्रा पट्टियाँ बाहर निकली होंगी इनको हम कट कर देंगे। इनको कट करने के बाद अब इसको हम हटा देंगे और ये रेड कलर का फैब्रिक लेंगे। इसकी विड्थ मैंने दो इंच ली है। इस फैब्रिक को भी हम ऐसे दोनों साइड से डबल करके सेंटर से फोल्ड करके स्टिच कर लेंगे। इसकी भी हमने पट्टी बनानी है। ऐसे मैंने दोनों पट्टियों को रेडी कर लिया है। इन पट्टियों को रेडी करने के बाद अब ये जो मैंने डिज़ाइन अपना रेडी किया था ये वाला डिज़ाइन लेंगे और इस पट्टी को, रेड कलर की जो पट्टी है इसको हम इन पट्टियों में से ये देखें ऐसे गुजारेंगे। एक पट्टी में से गुजारनी है और एक पट्टी को हमने ऐसे ही रहने देना है। ये देखें इस तरह से ऐसे हमने अपने डिज़ाइन को रेडी करना है। जैसे मैंने इस साइड से इस पट्टी को गुजारा है सेम इसी तरह से हम इस दूसरी साइड से भी इसको गुजार लेंगे। यहाँ पर देखिए मैंने दोनों साइड से पट्टियों को गुजार लिया है और अब हम यहाँ से स्टिच कर लेंगे। स्टिच करने के बाद इसको हम साइड पर रख देंगे और ये मैंने बुकरम ली है। बुकरम की विड्थ है साढ़े चार इंच और लेंथ है इसकी दस इंच। बुकरम को डबल करेंगे और इसके छोटे साइड पर हम लाइन ड्रॉ कर लेंगे। यहाँ पर लाइन ड्रॉ करने के बाद अब इसके ऊपर मार्क करेंगे वन पॉइंट थ्री इंचज़ पर।
मार्क करने के बाद यहाँ पर हम लाइन ड्रॉ करेंगे और अब हम बुकरम को कट कर लेंगे। ये देखें इस तरह से। बुकरम को कट करने के बाद बुकरम को मैंने अपने फैब्रिक पर ऐसे पेस्ट कर लिया है और अब ये जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है इसको बुकरम की तरफ फोल्ड करके स्टिच कर लेंगे तीनों साइड से। इसको स्टिच करने के बाद अब इसका हम सेंटर बनाएंगे। अब हम अपना पाइंचा लेंगे, पाइंचे के ऊपर इसको रखेंगे, दोनों का सेंटर हम बराबर रखेंगे। पहले इसको सेंटर से स्टिच करेंगे और फिर बाद में हम बुकरम के साथ साथ से स्टिच कर लेंगे ऐसे। इस तरह से स्टिच करने के बाद सेंटर से फैब्रिक को हम कट कर देंगे और अब हम दोनों कॉर्नर्स में कट लगाकर बुकरम को रॉन्ग साइड पर फोल्ड करके प्रेस कर लेंगे। इस तरह से मैंने इसको प्रेस कर लिया है और ये जो मैंने अपना डिज़ाइन रेडी किया था, अब इस डिज़ाइन को बॉक्स के अंदर हम फिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से। इस तरह से इसको सेट करने के बाद यहाँ से स्टिच करना स्टार्ट करेंगे। देखिए हम पट्टियों को साइड पर कर देंगे। इसको स्टिच करने के बाद ये जो पट्टी है इसको हम एक साइड से ऐसे कट करेंगे और अब एक पर्ल लेंगे। पर्ल को हमने इसके अंदर डालना है पट्टी के अंदर। ये देखिए नीडल की हेल्प से हम पर्ल को इस पट्टी में डाल लेंगे। एक पर्ल को मैंने डाल लिया है, सेम इसी तरह से दूसरी दूसरे पर्ल को भी मैंने डाल लिया है। दोनों पर्ल को डालने के बाद यहाँ पर हम गिठान दे देंगे ताकि ये पर्ल दोबारा से बाहर ना निकल जाए। और अब जो एक्स्ट्रा पट्टी होगी उसको कट कर देंगे। सेम इसी तरह से दूसरी साइड भी हम डालेंगे। दोनों साइड पर मैंने पर्ल्स को डाल लिया है। अब इसके बाद हम फ्रिल के लिए ये मैंने फैब्रिक लिया है। दोनों फैब्रिक की विड्थ सेम ही है, दो दो इंच। अब दोनों को ऐसे रखकर यहाँ से स्टिच करेंगे। स्टिच करने के बाद अब इसको ये देखें ऐसे प्रेस कर लेंगे। ये देखें पाइपिंग की तरह मैंने इसको प्रेस कर लिया है। प्रेस करने के बाद अब इस पट्टी को हम यहाँ से स्टिच करेंगे। अब ये जो साइड में एक्स्ट्रा फैब्रिक है इसको हम कट कर देंगे। एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट करने के बाद इस फैब्रिक पर हम ऐसे पिनटेक्स डालते जाएंगे, प्लेट डालते जाएंगे और फ्रिल हम इसकी बनाते जाएंगे। ये देखिए इस तरह से साथ साथ प्लेट डालेंगे और साथ साथ इसको स्टिच करते जाएंगे। इस तरह से मैंने अपनी फ्रिल को रेडी करके प्रेस कर लिया है। अब फ्रिल को पाइंचे के ऊपर यहाँ पर रखकर स्टिच कर लेंगे।
फ्रिल को स्टिच करने के बाद फ्रिल को हम खोलेंगे और यहाँ पर हम टॉप स्टिच लगा देंगे इस तरह से। पहले मैंने पट्टियों को हटा के सिलाई लगाई थी, अब हम इन पट्टियों के ऊपर सिलाई लगा देंगे। ये देखिए इस तरह से दोनों पट्टियों को हमने स्टिच करना है। स्टिच करने के बाद यहाँ पर हम गिठान दे देंगे। ये देखें, ऐसे गिठान देकर हम अपने डिज़ाइन को रेडी कर लेंगे। ये लास्ट में देखें मेरे ट्राउज़र का डिज़ाइन रेडी हो चुका है, कितना खूबसूरत लग रहा है। पहनने के बाद ये और भी स्टाइलिश लगेगा। तो अगर आपको ये मेरा डिज़ाइन अच्छा लगा हो तो मेरी वीडियो को लाइक कर दें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.